Hi guys, welcome you all once again और आज के इस वीडियो में हम लोग टाइमर के इंट्रोडक्शन को देखेंगे देखिए किसी भी माइक्रो कंट्रोलर में टाइमर एक बहुत ही ज़्यादा इंपोर्टेंट फीचर होता है अगर इसके uses की बात की जाए तो different waveforms को generate करने में हम इसको use करते हैं इसके अलावा हम pulses को अगर count करना चाहते हैं तो वहाँ पर भी टाइमर का use होता है तो आगे आने वाली वीडियो में हम लोग देखेंगे टाइमर की applications को और उसको implement करके देखेंगे फिलाल आज के इस वीडियो में हम लोग टाइमर के basic को cover करेंगे तो बिना किसी देर की एवे मैं वीडियो को शुरू करता हूँ देखिए सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं टाइमर होता क्या है टाइमर simply एक register है जो अपने अंदर कुछ values को hold करता है और यह जो values होंगी यह binary form में होती है मतलब कि zeros और ones की form में होती है और इस register के एक special property होती है कि यह अपनी जो values होती है उसको automatically increase या फिर decrease करता है with respect to time अब जिस frequency से हम लोगों का timer अपनी values को change करता है उसको हम लोग timers frequency बोलते हैं अब timer को frequency चाहिए तो मतलब इसका कोई एक source भी होना चाहिए तो आप देख सकते हैं यापर हम लोग internal clock source ये फिर external clock source को use कर सकते हैं अपने timer की frequency के लिए इसके बाद आप लोग देख सकते हैं timer की जो frequency होती है वो independent होती है CPU frequency से और timer frequency less than or equal to हो सकती है हम लोगों के CPU frequency से और programmer चाहे तो timer की frequency को decrease कर सकता है division factor से और इसी को हम लोग pre-scaler बोलते हैं तो समझ लेते हैं एक बार हम लोग pre-scaler के concept को देखिए suppose आप लोगों के पास एक CPU है जो की 12 MHz पर operate होता है और एक timer है जिसको आप लोग 6 MHz पर operate करना चाहते हैं तो basically होगा क्या हम लोग CPU को जो भी frequency दे रहे हैं उसी frequency को हम लोगों को यहाँ पर divide करना होगा by 2 से तो यह जो division factor होता है इसी को हम लोग pre-scaler बोलते हैं तो यहाँ पर होगा क्या जो भी signal यहाँ पर आएगा उसको हम लोग एक circuit से पास करेंगे और यह circuit basically इस 12 MHz को divide करेगा और इसके बाद जो भी यहाँ पर output आएगा वो हम लोग अपने timer में देंगे और यहाँ पर आप लोगों को एक चीज़ ध्यान देनी है जो pre-scaler होते हैं वो हम लोगों के fix होते हैं और vary करते हैं microcontroller to microcontroller मतलब कि यहाँ पर जो division factor है वो fix होंगे जैसे कि यहाँ पर 2 एक division factor हो सकता है 1024 एक division factor हो सकता है तो यह basically microcontroller to microcontroller vary करता है इसके बाद हम लोग देख लेते हैं AVR के timers को देखिए AVR में 2 types के timers हो सकते हैं एक आपका 8 bit timer है और दुसरा 16 bit timer है जो 8 bit timer होगा वो अपने अंदर 0 से लेके 255 तक की values को store कर सकता है और वहीं दुसरी तरफ हम लोगों का जो 16 bit का timer होगा वो 0 से लेके 6, 5, 5, 3, 5 तक की values को hold कर सकता है और जब भी हम लोगों के timer maximum value पे reach करते हैं उसके बाद वो initial value पे return करते हैं मतलब की अगर हम लोगों के पास 8 bit का timer है और वो 255 तक पहुँच चुका है तो वो again उसके बाद return होके 0 में आएगा और इस process को हम लोग basically बोलते हैं timer overflow इस सीज को आप लोग इस diagram से समझ सकते हैं यहां पर हम लोगों के पास 8 bit का timer है और इसकी initial value है वो 0000 है तो basically होगा क्या हर एक time period के बाद ही अपनी value उसको change करता रहेगा यहां पर 1 होगा फिर 2 होगा और इसकी maximum value है वो 255 तक जाएगी और जैसे ही यह 255 पहुँचेगी इसके बाद हम लोगों का जो timer है वो initial value पह जाएगा मतलब की again top से bottom में 0 में जाएगा तो इसी process को हम लोग बोलते हैं timer overflow next हम लोग देख लेते हैं frequency, pre-scaler और bit resolution का significance क्या है suppose हम लोगों के पास एक CPU है जो 1 MHz पहोपरेट होता है और अगर आप लोग यहाँ पर pre-scaling use नहीं करेंगे तो timer की जो effective frequency है वो भी 1 MHz रहेगी तो इसके corresponding हम लोगों का जो pulse है उसका time आएगा 1 into 10 to the power minus 6 मतलब की 1 into 10 to the power minus 6 seconds के बाद हम लोगों का जो timer होगा वो अपनी values को change करेगा अब यहाँ पर हम लोगों का जो timer है अगर उसका bit resolution 8 bits का है इसका मतलब होगा कि यह maximum 255 तक अपनी values को hold कर सकता है तो यहाँ पर अगर आप calculation करेंगे तो पाएंगे कि आप लोगों का जो timer है वो 2.55 into 10 to the power minus 4 seconds के बाद overflow होगा वही अगर आप लोग बात करें 1 MHz के frequency और कोई भी pre-scalar use नहीं करेंगे और bit resolution अगर आपका 16 bit का होगा तो यहाँ पर हम लोगों का 6.055 into 10 to the power minus 2 seconds में timer overflow होगा इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं अगर हम लोग frequency 1 MHz यूज़ कर रहे हैं और pre-scalar 1024 यूज़ करेंगे तो आप लोगों का जो timer है वो 67.1 second के बाद overflow होगा similarly यहाँ पर हम लोगोंने 12 MHz के लिए भी calculations की हुई है next हम लोग देख लेते हैं 8 MHz के timers को यहाँ पर हम लोगों के पास 3 timers होते हैं timer 0, 1 and 2 timer 0 और 2 जो है वो हम लोगों के 8 bits के होते हैं वहीं timer 1 जो है वो 16 bit का है और इनके corresponding यहाँ पर हम लोगोंने कुछ features लिखे वे हैं इनको हम लोग आगे use करने बाले हैं फिलहाल हम लोग initially timer 0 से start करेंगे क्योंकि यह आपका 8 bit का timer है और सबसे basic timer है तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हम लोगों के पास pre scaling 10 bits की है मतलब की 1024 तक की हम लोग यहाँ पर pre scaling कर सकते हैं और इसको हम लोग as a external event counter भी use कर सकते हैं frequency generation में इसका use होगा और यह as a single channel counter use कर सकते हैं तो आगे आने वाली videos में हम लोग इस इसको discussion करेंगे आज के लिए इतना ही आई होप आप लोगों को इतनी चीज़े समझ आ गई होंगी अगर आप लोगों के कोई doubts हैं तो आप मुझे comment box में लिख सकते हैं सो बने रहिएगा आप लोग मेरे साथ बने रहने के लिए channel को subscribe जरूर करें अपने फ्रेंड लोगों के साथ आप लोग जरूर शेयर करें जो इस technology को सीखना चाते हैं So thank you so much for watching जै हिंद जै भारत